अगर आप assistant Professor बनना चाहते हैं या फिर रिसर्च के क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुष और स्वागत है आपका Best Fact Fair पे। इस वीडियो में आगे क्या-क्या जानने वाले हैं उसे समझ लेते हैं। UGC NET kya hota hai, इसकी Eligibility क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट कितना होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या होगी, सिलेबस क्या है और इसकी तैयारी कैसे करें और UGC NET करने पे क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। इसके बाद एफएक्यू है जिसमें हम कुछ टॉपिक्स को कवर करेंगे। इन सभी पॉइंट्स को डिटेल में जानेंगे और वीडियो के एंड में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट थिंग्स शेयर करूंगा जिससे आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक देखें। पहले जानते हैं UGC NET kya hota hai. UGC का फुल फॉर्म है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस को कोऑर्डिनेट करती है। नेट का फुल फॉर्म है national eligibility test. UGC NET national level का Eligibility टेस्ट होता है जो कि assistant Professor और रिसर्च फेलोशिप के लिए कंडक्ट कराया जाता है। इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आप कॉलेजेस में लेक्चरर बन सकते हैं assistant Professor के पद पे, या फिर आप रिसर्च के क्षेत्र में आगे पीएचडी कर सकते हैं jrf लेने के बाद। इस एग्जाम को एनटीए कंडक्ट कराती है, यानी कि National Testing Agency, जो कि नीट और जेईई का एग्जाम कंडक्ट कराती है और ये साल में दो बार कंडक्ट होता है, जून और दिसंबर में। अब जानते हैं Eligibility के बारे में। इस एग्जाम को देने के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना होगा रिलेवेंट सब्जेक्ट में 55% मार्क्स से, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है। वही अगर हम ओबीसी, एनसीएल और एससी एसटी की बात करें तो आपको मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए। और ध्यान रखें, अगर आप लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं या फिर लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात कर लें इसकी एज लिमिट की, तो एज लिमिट मैक्सिमम 30 ईयर है, जो कि jrf यानी कि Junior Research Fellowship के लिए है, और ओबीसी, एससी एसटी जो है उसमें 5 साल की छूट मिलती है। अगर वही बात कर लें assistant Professor के पद के लिए, तो इसमें कोई भी मैक्सिमम एज लिमिट नहीं है, आप किसी भी उम्र में इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। अब जानते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपको जैसे कि पता चला है कि यहाँ पे Eligibility क्राइटेरिया एक पोस्ट ग्रेजुएट होना होगा। तो ध्यान रखिए कि जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो पोस्ट ग्रेजुएट जिस सब्जेक्ट से हुए उसी का फॉर्म भरेंगे, एक से ज़्यादा आप नहीं भर सकते हैं। अगर भरेंगे तो लीगल एक्शन लिया जाएगा, ऐसा UGC NET कहता है, जिसका आप डिटेल में आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा। अगर उसके बाद जब भी आप फॉर्म भरते हैं तो ध्यान रखिए कि आप साल में दो बार फॉर्म भर सकते हैं, तो जून और दिसंबर में दो बार कंडक्ट कराया जाता है UGC NET का एग्जाम। दोस्तों आप जानते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। इसमें पेपर 1 एंड पेपर 2 होते हैं। पेपर 1 की बात करें तो 100 मार्क्स का होता है, जो कि 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें general aptitude, general awareness, comprehension और टीचिंग एबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वही पेपर 2 की बात कर ले तो पेपर 2 200 मार्क्स का होता है, जिसमें 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो कि आपका जो सब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट वाइज ही इसमें क्वेश्चंस होते हैं। टाइमिंग बात कर ले तो दोनों पेपर का टाइमिंग तीन-तीन घंटे का होता है और एक ही दिन में कंडक्ट कराया जाता है।
तो इसमें कोई भी ब्रेक नहीं मिलता है, तीन घंटे का आपका टाइमिंग मिलता है और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो ये ऑनलाइन होता है, जो कि एनटीए कंडक्ट कराता है, National Testing Agency. दोस्तों आप जानते हैं सिलेबस के बारे में, इसमें पेपर वन एंड पेपर टू की बात कर ले तो पेपर वन की बात जो मैंने एग्जाम पैटर्न में बताया जाए सेम यहाँ पे है जो सिलेबस है वो आपको अलग अलग पैटर्न में देखने को मिल रहा होगा। जो स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा है यहाँ से आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर अगर इसका पीडीएफ चाहिए आपको तो टेलीग्राम से जुड़े, Telegram channel best fact fair से, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। इंस्टाग्राम से जुड़े, वहाँ पे भी आप पूछ सकते हैं इससे रिगार्डिंग। अगर पेपर टू की बात कर ले तो पेपर टू में आपका सब्जेक्ट वाइज होगा। जैसे अगर आप मान लें आपने हिस्ट्री लिया है तो हिस्ट्री से रिलेटेड आपका जो है यहाँ पे सिलेबस होगा देखने को मिलेगा। जियोग्राफी है तो जियोग्राफी से इसके काफ़ी ब्रॉड जो है वो सिलेबस है। तो UGC NET ही जारी करता है, एनटीए जारी नहीं करता। वो साफ साफ आपको पीडीएफ में देखने को मिलेगा। इसका ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको चाहिए तो आप हमें डीएम करें इंस्टाग्राम पे, वहाँ से आपको दिया जाएगा। दोस्तों आप जानते हैं प्रिपरेशन यानी कि तैयारी कैसे करें। आप किसी भी एग्जाम या फिर गवर्नमेंट का हो या फिर प्राइवेट हो या फिर एंट्रेंस एग्जाम, किसी भी चीज़ का आप तैयारी करते हैं तो उसका मेन है आपको सिलेबस का पता होना। सिलेबस की अच्छी जानकारी होगी तभी आप इसकी पढ़ाई अच्छे से कर पाएंगे। साथ में आप मॉक टेस्ट को देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे, जो कि मैं आपको बता दूं यहाँ पे ऑसवाल बुक के थ्रू यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। यूजीसी यूनिट का जो है मॉक टेस्ट पेपर है, यहाँ पे आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं और इस बुक में काफ़ी अच्छे कंटेंट है जिसको आप देख सकते हैं। दूसरा बात कर लेते हैं, यहाँ पे आपको ईयर वाइज जो है यहाँ पे सॉल्व पेपर देखने को मिल रहा है। या देख सकते हैं कि 2015 से 2023 का सॉल्व पेपर है। यहाँ पे पेपर देख सकते हैं, पेपर वन के लिए है, जो कि कंपलसरी होता है हर एक सब्जेक्ट वाले की। अगर आपका हिस्ट्री है तो भी, अगर आपका जियोग्राफी है तो भी, या फिर इन्वायरमेंट साइंस है तो भी आपको ये पढ़ना ही होगा। साथ में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नेट jrf सेट के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप देख सकते हैं सॉल्व पेपर ले सकते हैं। पंद्रह साल का यहाँ पे सॉल्व पेपर आपको दिख रहा है। यहाँ पे अच्छे अच्छे कंटेंट की बात कर ले तो यहाँ पे आपको कंटेंट भी दिया जा रहा है, देख सकते हैं। यहाँ पे कंटेंट प्लानिंग किया गया है बाकायदे, यहाँ पे आप डिटेल्स में देख सकते हैं। इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी आप मार्केट में ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से भी बुक ले सकते हैं। अगर कोचिंग की बात कर ले तो आप कोचिंग कितने भी ले लें, लेकिन आपको जो कामयाबी दिलाएगा वो सेल्फ स्टडी दिलाएगा। मतलब आप खुद से अगर ना पढ़े, खुद से अगर मॉक टेस्ट ना दे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ना पढ़े तो आप इसको नहीं कर पाएंगे। तो सबकी सुने और अपने मन की करें। दोस्तों आप बात कर लेते हैं बेनिफिट के बारे में, यानी कि UGC NET करने के बाद क्या फ़ायदे आपको मिलेंगे। तो अगर आप jrf क्वालिफाई कर लेते हैं, जो कि हाई कट ऑफ होता है, jrf क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलता है गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि दो साल की ड्यूरेशन की होती है। तो इसे स्कॉलरशिप अगर आपको ले लेते हैं आप दोस्तों आप जानते हैं बेनिफिट्स के बारे में, यानी कि दोस्तों आप जान लेते हैं बेनिफिट्स के बारे में, मतलब कि आपको UGC NET करने के बाद क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो अगर आप jrf क्वालिफाई कर लेते हैं, यानी कि Junior Research Fellowship आपको मिल जाती है, यानी कि ये स्कॉलरशिप है, दो साल तक आपको गवर्नमेंट जो पे करेगी आगे की जो रिसर्च के क्षेत्र मतलब पीएचडी करने के लिए आपको ये पैसे देंगे, मतलब आपको किसी पर डिपेंड नहीं रहना है, आपको पैसे भी आते रहेंगे और आप पढ़ाई भी आगे कर पाएंगे। दूसरा अगर बात करते हैं assistant Professor की, अगर आप assistant Professor के लिए चुने जाते हैं, मतलब एलिजिबल अगर उसके लिए होते हैं, तो आप कॉलेज में जाके लेक्चरर बन सकते हैं, उसकी सैलरी अच्छी खासी होती है। दोस्तों आप जान लेते हैं एफएक्यू के बारे में, जो कि मैंने स्टार्टिंग वीडियो में बोला था कि एंड ऑफ दिस वीडियो मैं आपके साथ कुछ ऐसा शेयर करूंगा जिससे आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके मन में भी शायद होगा कि jrf और नेट का एग्जाम अलग-अलग होता है या फिर एक ही होता है। तो मैं आपकी कन्फ्यूजन दूर कर दूं कि jrf और नेट UGC NET जो है उसका एग्जाम एक ही होता है, जिसकी हाई कट ऑफ होती है उनको jrf मिलता है और उसकी जो लोअर कट ऑफ थोड़ा सा होता है उसको मिल जाता है assistant Professor का पोस्ट। तो इसमें कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है। दोस्तों अब बात कर रहे थे सेकंड क्वेश्चन की, जो कि jrf और एसआरएफ है, इन दोनों में बीच डिफरेंसेस क्या है। तो मैं आप बता दूं कि UGC NET अगर एग्जाम देते हैं तो इसी में आपको हाई कट ऑफ पे jrf मिलता है। वही आप पीएचडी कर रहे हैं, दो साल की अवधि है, अगर आपका रिसर्च थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो गया है, मतलब कि तीन से पाँच साल का जो भी पीएचडी लगते हैं, तो उसमें आपको अपील करना होता है, एप्लीकेशन लिखनी पड़ती है UGC NET को, तो आपकी jrf जो है उसको कन्वर्ट करके एसआरएफ में कन्वर्ट कर दिया जाता है, उसमें आपके पैसे जो हैं मतलब ज़्यादा हो जाते हैं स्कॉलरशिप में। तो यही है, इसके बीच ज़्यादा कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है। थर्ड क्वेश्चन, दोस्तों थर्ड क्वेश्चन आपके माइंड में आता होगा नेट और सेट को लेकर के, नेट और सेट क्या अलग-अलग होता है। तो मैं आपको बता दूं कि हाँ, नेट यानी कि नेशनल Eligibility टेस्ट और सेट यानी कि स्टेट Eligibility टेस्ट। तो नेशनल लेवल का हो गया UGC NET और सेट जो हो गया वो पार्टिकुलर किसी स्टेट का हुआ। सेम जैसे कि यूपीएससी और पीएससी होता है, यूपीएससी होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो कि सेंट्रल लेवल का होता है, और पीएससी यानी पीसीएस कहें तो ये जो होता है वो स्टेट वाइज होता है। तो वैसे ही आप किसी पार्टिकुलर स्टेट के लिए एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पे एलिजिबल होंगे टीचर बनने के लिए। दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास है वो है UGC NET और CSIR NET, इन दोनों के बीच जो है क्या डिफरेंसेस है, काफ़ी सारे जो लोग होते हैं उनके दिमाग में ये चलते रहता है। तो मैं आपको बता दूं कि CSIR NET और UGC NET में डिफरेंस है, दोनों की एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी जो है वो एनटीए या National Testing Agency ही है, लेकिन जो UGC NET है वो नॉन साइंस बैकग्राउंड के लिए है और CSIR NET जो है वो साइंस बैकग्राउंड के लिए है। इसके बीच में काफ़ी डिफरेंसेज हैं, मैं आपको डिटेल वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आपको इस चीज़ पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताएं। ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। हमारे चैनल पर ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।